hello doston, ये हमारे पास सिंगल डोर का फ्रिज आया हुआ है और इस फ्रिज में क्या है, करंट आ रहा है। कभी भी करंट आता है तो आप देख रहे हैं कि ये जो हमारी मेन वायर होता है इसके अंदर तीन लाइन होती है, रेड और ग्रीन और ब्लैक। रेड और ब्लैक तो हमारा न्यूट्रल फेस हो गया जो मेन होता है, और जो हमारा ग्रीन होता है वो अर्थ का होता है। तो सबसे सबको पता है कि अगर अर्थ की लाइन को काट देंगे तो जो कंप्रेसर में या फ्रिज में पूरा करंट आ रहा है वो गायब हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे हमने कट करके देख लिया, लेकिन जो करंट है वो नहीं गायब हुआ और कस्टमर ने हमसे सीधा बोल दिया कि भैया अगर आप करंट नहीं गायब कर पाएंगे तो हम कंपनी वाले को बुलाएं या फिर किसी दूसरे टेक्नीशियन को बुलाएं। सो गाइज़, उन्होंने बोला कि हम आपको पे भी नहीं कर पाएंगे। तो मुझे बहुत टाइम लग गया इसको करंट गायब करने के लिए। सो गाइज़, वीडियो पे बने रहें क्योंकि आपको भी यहाँ पे सीखने को मिलेगा कि ये किसी का फ्रिज का करंट कैसे गायब करते हैं। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, क्योंकि आप लोग सब्सक्राइब करेंगे तो हमें वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। सो गाइस, आप देख रहे हैं कि हमने कंप्रेसर का जो वायर है वो निकाल दिया है और टेस्टर की लाइट जल रही है। इसका मतलब ये है कि जो हमारा अर्थ का वायर काटने पे भी करंट हमारा जो आ रहा है और जो फ्रिज की जो सप्लाई है, जो फ्रिज में हमारा न्यूट्रल फेज जाता है, ये जो आप देख रहे हैं कि हमने ये रिले पकड़ रखा है, ये हमारा OLP है, ये हमारा कंप्रेसर में लगता है। तो गाइस, हमने इसको निकाल दिया था कंप्रेसर में से, क्या पता कि कंप्रेसर हमारा फूक गया हो और कंप्रेसर शॉर्टिंग दे रहा हो, लेकिन फिर भी जो बॉडी में करंट आया है बहुत ज़्यादा आ रहा है, इसको हमें गायब करना है। सो गाइस, एक बार हम मैं आपको और दिखा दूं, देखिए टेस्टर में कितनी तेज़ लाइट जल रही है। सो गाइस, मुझे बहुत टाइम लग गया इसको करंट को गायब करने में, क्योंकि लाइफ में मुझे ऐसी पहली फ्रिज मिला है जिसने मुझे इतना परेशान कर दिया। सो गाइस, मैं एक एक चीज़ इसका पार्ट को निकाल के बताऊंगा कि क्या पता करंट यहाँ से ना आ रहा हो, ऊपर से आ रहा हो, क्योंकि फ्रीजर के पास हमारा थर्मोस्टेट लगा होता है और थर्मोस्टेट के बाद हमारा बल्ब लगा होता है। सो गाइस, सबसे पहले आपको जो हमारा फ्रिज है, फ्रिज का ऊपर वाला फ्रीजर खोलना है, क्योंकि इस फ्रीजर के पीछे जो हमारा लगा होता है वो हमारा थर्मोस्टेट लगा होता है और हमारा होल्डर बल्ब लगा होता है जो हमारा फ्रिज में लाइट जलता है। कभी कभार ऐसा होता है कि जैसे हमारा थर्मोस्टेट में मॉइस्चर आ जाता है और मॉइस्चर के कारण क्या होता है, क्योंकि करंट बन जाता है, क्योंकि जो थर्मोस्टेट अटैच होता है वो हमारा बॉडी से अटैच होता है और वो गीलापन के कारण, मतलब कि मॉइस्चर के कारण जो है पूरे फ्रिज में करंट आ सकता है। तो आप देख रहे हैं कि हमारे पास ये जो हमने इसे खोल दिया है, खोलने के बाद आप देख रहे हैं थर्मोस्टेट में हमारा ब्लू लाइन और रेड लाइन जा रहा है। इसे हमें निकाल लेना है। निकालने के बाद फिर हमें फ्रिज को चालू करके देखेंगे कि करंट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। और ये हमेशा सीरीज में लगे होते हैं, एक वायर हमने निकाल दिया है, दूसरे को भी आपको आराम से निकालना है। अगर आप ज़्यादा ज़बरदस्ती करेंगे तो ये टूट भी सकता है। उसके बाद आप देख रहे हैं कि हमने ये दोनों चीज़ें वो निकाल लिया है। निकालने के बाद इसको हम यहाँ पे फिर दोबारा से फ्रिज को चला के देखेंगे कि करंट कहाँ से बन रहा है।
सो गाइस, हमारा जो ये ब्लू वायर है और रेड वायर है, इसको हमें आपस में शॉर्ट करना है। शॉर्ट क्या, इसको टेम्परेरी शॉर्ट करेंगे। और आप देख रहे हैं कि हमने एक छोटा पेचकस लिया था, उसको हमने आपस में इसको इस प्रकार से शॉर्ट कर दिया है। शॉर्ट करने के बाद ये देख रहे हैं कि बॉडी से बहुत अलग रखा हुआ है हमने कि, कि ये बॉडी से अटैच ना हो, क्या पता वायर के थ्रू भी करंट आ सकता है। तो हमने इसे बहुत दूर रख दिया पोंछ के। और आप चेक कर रहे हैं, देख रहे हैं कि फिर भी जो हमारा जो टेस्टर है वो हल्का सा जल रहा है और करंट भी बहुत कम आ रहा है। लेकिन कस्टमर ने सीधा हमें बोल दिया है कि अगर करंट नहीं गायब हो पाएगा तो हम आपको पे नहीं करेंगे और हम किसी दूसरे टेक्नीशियन को बुला लेंगे। तो ये तो अब इज्जत वाली बात हो गई है, अब इसको तो हमें करना पड़ेगा। तो मेरे पे दो ऐसे पॉइंट हैं जिसका कोई तोड़ नहीं है, करंट उसमें गायब हो ही जाएगा, ये एक सौ एक परसेंट की गारंटी है। सो गाइस, वीडियो पे ऐसे ही बने रहें। और आप देख रहे हैं कि हमने ये जो ओ एल पी रील निकाला था, इसको हम वापस इसे लगा देंगे, क्योंकि हमें पता कंफर्म है कि हमारा जो करंट है वो हमारा कंप्रेसर से नहीं है। और आप देख रहे हैं कि हमने ये जो ओ एल पी है और रिले है जो हमारा सप्लाई लगता है कंप्रेसर में, हमने इसको लगा रहे हैं। लगाने के बाद फिर हम क्या नाम है इसको बताएंगे कि करंट कहाँ से बन रहा होगा। और उसके बाद हम यहाँ पे फ्रिज चालू कर रहे हैं। फ्रिज चालू करने के बाद फिर एक बार हम चेक करेंगे, देखेंगे करंट आ रहा है। देखिए ये देखो टेस्टर जल रहा है। कहने का मतलब है कि अब जैसे ही हमने कंप्रेसर को लगाया तो जो करंट है वो थोड़ा सा और बढ़ गया, मतलब कि इसे अर्थ, अर्थ मिल रहा है बहुत ज़्यादा। इसने हमें परेशान करके रख दिया है। अब मैं वो दो ट्रिक बताने जा रहा हूँ आपको कि ये दो ट्रिक से करंट गायब हो जाएगा। अगर तब भी करंट नहीं गायब हो पाया तो कोई इस फ्रिज का करंट नहीं गायब कर पाएगा। सबसे पहले आपको क्या करना है कि ये जो हमारा थ्री वायर आ रहा है, थ्री वायर में से जो अर्थ का तार होता है हमारा जो ग्रीन वाला होता है, उसमें आपको क्या करना है, सारे जो हमने वायर को काटा था सबको वापस से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद वहाँ से क्या करना है, एक कोई लोहे का टुकड़ा लेना है या फिर कोई वार्सल लेना है, उसको बांध कर उसे ज़मीन के नीचे रख देंगे चिपका के, तो करंट है वो गायब हो जाएगा। तो हम उसे एक बार करके देखेंगे, अगर ये नहीं गायब होगा तो फिर मैं दूसरा ट्रिक बताता हूँ आपको। और आप देख रहे हैं कि हमने और दूसरा ट्रिक हमारा जो होता है, आपको क्या करना है, ये जो देख रहे हैं कि बोर्ड में से एक हमने जो वायर लिया है वो हमने बॉडी में अटैच कर दिया है, जो हमारा दीवार में बक्सा लगा होता है वहाँ दे दिया है। और जो हमारा बोर्ड का जो अर्थ वाला वायर होता है यहाँ पे जहाँ पे इसका मोटा सा लगता है सॉकेट में, वहाँ दे दिया है। तो करंट जो है इसका गायब हो जाएगा। ये हमारा दूसरा पॉइंट है।